अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम बच्चों स्टडी करेंगे, हमारे पास जो टॉपिक है वो energy stored in a capacitor. तो लास्ट टाइम हमने capacitor पढ़ा था, उसमें कैपेसिटेंस का रिलेशन ड्राइव किया था। फिर हमने ये भी देखा था कि अगर आप medium रखेंगे तो कैपेसिटेंस की वैल्यू इंक्रीज़ कर जाएगी। इन सब चीज़ों को हमने लास्ट टाइम डिस्कस कर लिया था। आज हम जो डिस्कस करेंगे, हम देखेंगे कि energy stored, कि energy स्टोर कैसे होती है आपके पास capacitor के अंदर। तो बच्चों लास्ट टाइम हमने एक डायग्राम ड्रा की थी, <clears throat> मैं यहाँ पे ड्रा दोबारा कर देता हूँ। अगर फ़र्ज़ करें हमारे पास capacitor, तो capacitor की दो प्लेट्स आएंगी, ठीक है। एक रेड हम शो करवा देते हैं, एक हम ब्लैक से शो करवा देते हैं, ठीक है। यानी कि रेड क्या आएगा पॉजिटिव के लिए, ब्लैक इसके लिए आएगा हमारे पास नेगेटिव के। तो ये दो प्लेट्स हैं capacitor की, ठीक है। दोनों का एरिया सेम था, हमने कहा था। डिस्टेंस इनके दरमियान में कितने का आएगा, D is the distance between the plates, A is the area of plates. तो ये आपने इसको कनेक्ट कर दिया था बैटरी के साथ, ये हमारे पास बैटरी कनेक्शन हो जाएगा। मैंने बताया था इस केस में एक्सीडेंटली ये हो, जितना ये वोल्टेज बैटरी का है उतना ही capacitor के क्रॉस भी वोल्टेज आएगा, ठीक है। अदरवाइज आप लोगों ने जो वी कहना है यहाँ पे वोल्टेज क्रॉस द capacitor कहना है, not the voltage supplied by the battery. सिर्फ एक ये यहाँ पे ये है कि दरमियान में कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं लगा, ना रजिस्टर लगा है, ना कोई और डिवाइस लगा है, ना पैसिव डिवाइस नहीं लगा जो कि energy कंज्यूम कर सके। अदरवाइज़ यहाँ पे वोल्टेज कभी भी बैटरी वाली नहीं आएगी। अब हमारा ये काम है कि हमने energy स्टोर निकालनी है। पहले तो ये देखना है कि energy स्टोर कैसे होगी। अब गौर करें, यहाँ पे चार्ज पड़ा, बैटरी इस चार्ज को यहाँ पे जाके रखेगी, यहाँ पे एक पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है बच्चों। उसी वक्त बैटरी यहाँ से एक नेगेटिव लेके जाएगी, यहाँ पे एक नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है। एक एक पॉजिटिव, एक एक नेगेटिव आ गया। अब दोबारा बैटरी पीछे से पॉजिटिव भेजेगी, इधर से दोबारा पीछे से नेगेटिव भेजेगी, वो उसने जाके इस पर स्टोर होना है। वो मैंने आपको बता दिया था कैसे स्टोर होना है। पॉजिटिव पॉजिटिव क्या करेगा, रिपेल, तो यहाँ तो रिपल्शन आ जाएगी, यहाँ नेगेटिव नेगेटिव क्या करेगा, रिपेल। तो बैटरी को थोड़ा सा और जोर लगाना पड़ेगा और काम करना पड़ेगा, चार्ज यहाँ पे पहुँच जाएगा, ठीक हो गया। अब बैटरी ने पीछे से और पॉजिटिव भेजना है, इधर से और नेगेटिव, तो जितना जितना प्लेटों के ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव स्टोर हुए जा रहा है उतनी उतनी वहाँ पे रिपल्शन भी क्या होती जा रही है, ज़्यादा होती जा रही है। अब गौर करें, शुरू में रिपल्शन कम थी, अब अगर दो पॉजिटिव आ गए तो रिपेल क्या करेगा, ज़्यादा, उतना ही बैटरी को वर्क भी ज़्यादा करना पड़ेगा। तो जितना बैटरी को वर्क इन चार्जेस पे करना पड़ेगा, इसमें potential energy की फॉर्म में स्टोर होता जाएगा। लेकिन यहाँ पे हम वर्ड यूज़ करेंगे electric potential energy. तो हमारे पास जितना बैटरी का वर्क होगा वही इनमें electric potential energy की फॉर्म में स्टोर हो जाएगा, और वही हमारे पास किसकी टर्म में आएगा, energy stored in a capacitor. तो हम जो पहली इक्वेशन लिखने जा रहे हैं कि जितना बैटरी को काम करना पड़ता है उतना ही चार्ज इनमें पोटेंशियल की फॉर्म में स्टोर हो जाता है और वही बैटरी की energy आ जाती है। तो हम कह देंगे कि work done by the battery, work done by the battery, कि जितना बैटरी ने वर्क किया is equal to the energy stored in a capacitor, energy stored in a capacitor.
ठीक है। अगर बैटरी कम energy देगी चार्ज, इसको इलेक्ट्रिक potential energy भी इनकी कम होगी और energy stored भी इसमें क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन आ जाती है कि बैटरी का work is equal to energy stored in a capacitor. अब हमने ये फॉर्म जो रिलेशन ड्राइव करना हमारे पास क्या है, एक चीज़ पढ़ी थी कि what is electric potential. मैंने बताया था potential is equal to work done over charge होता है। जितना बैटरी को इसमें चार्ज स्टोर करना पड़ता है, मैंने कहा यहाँ पे बैटरी ने चार्ज स्टोर किया, इस पर माइनस क्यू है, इस पर प्लस क्यू है। ओवरऑल आपको पता है प्लस क्यू की मैग्नीट्यूड माइनस क्यू की magnitude is equal to Q की मैग्नीट्यूड, यानी क्यू चार्ज बैटरी ने स्टोर करवाया। तो जितना पोटेंशियल में चेंज आएगा जितना बैटरी को वर्क करना पड़ेगा। इसका मतलब अगर हमें वर्क की निकालनी है इक्वेशन तो वर्क आएगा, चार्ज उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो work is equal to charge into voltage आ जाएगा। तो अगर हमें चार्ज पता है और वोल्टेज पता है, हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या चीज़ मिल जाएगी बच्चों, वर्क मिल जाएगी। तो work is equal to charge into voltage. अब यहाँ पे वोल्टेज चेंज हो रही है, शुरू में वोल्टेज कितनी की है, ज़ीरो की, आप बढ़ाते जा रहे हैं बढ़ाते जा रहे हैं, इसमें वोल्टेज भी बढ़ती जा रही बढ़ती जा रही। एट the end ये हुआ है कि यहाँ पे जो वोल्टेज हो गई है वो वोल्ट वी वोल्ट हो गया। तो वर्क डन हमारे पास क्या आ जाएगा, work is equal to charge into change in voltage. इसको हम एवरेज की फॉर्म में लेंगे चेंज इन वोल्टेज को। रीज़न क्या है कि चार्ज यूनिफॉर्मली इंक्रीज हो रहा है। अच्छा बच्चों एक और चीज़ है, यहाँ पे वोल्टेज की चीज़ डिस्कस की है, आप चार्ज को भी डिस्कस कर सकते हैं कि आप कह देंगे जी शुरू में तो चार्ज है ही नहीं और शुरू में चार्ज बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा, तो आप एवरेज चार्ज की फॉर्म में भी इक्वेशन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमारे पास हम कह देंगे work is equal to charge into average voltage, average voltage या एवरेज पोटेंशियल भी आप कह सकते हैं, ठीक है कि नहीं। तो यही असल में energy stored in a capacitor है, ये हमें चीज़ पता चल गई है, ठीक है। अब हमें पता है कि चार्ज बैटरी ने कितना स्टोर किया है, क्यू। एवरेज वोल्टेज बच्चे वी एवरेज आप लोग जब निकालेंगे तो आप कहेंगे V I plus V F over two, यानी आपको उसकी इनिशियल चीज़ पता हो, आपको उसकी फाइनल पता हो, दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड कर देंगे तो आप उसका एवरेज कैलकुलेट कर लेंगे। अब बताएं शुरू पे उसकी वोल्टेज कितने की होगी जब ये कुछ भी नहीं कनेक्ट होगा, जीरो वोल्ट। फाइनल कितने का आ जाएगा जब तक ये चार्ज we over to, तो मुझे बताएं एवरेज कितने का आ जाएगा, V average is equal to V over two आ जाएगा। ये हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी कि ये है energy stored in oh sorry average voltage की। आपको वोल्ट पता है, उसको टू को डिवाइड करेंगे तो आपको एवरेज इतना इतनी वोल्टेज उसके ऊपर आ रही है। हमारा काम था चार्ज को सॉरी वर्क को कैलकुलेट करना। Work is equal to charge into average voltage, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि work is equal to charge into V average. बच्चों चार्ज कितना हमारे पास क्यू स्टोर हुआ है, एवरेज वोल्टेज कितने की है वी, तो work is equal to charge into V by two, यानी कि चार्ज वोल्टेज बाय टू। तो यही आपके पास क्या आ जाएगी capacitor में Energy, energy is equal to charge voltage over two. तो ये हमारे पास इक्वेशन आ जाती है, पहली इक्वेशन कि energy stored in a capacitor हमारे पास क्या चीज़ होगी। तो हम क्या चीज़ कैलकुलेट करेंगे बच्चों, हम कैलकुलेट करेंगे वोल्टेज, चार्ज और दोनों को मल्टीप्लाई करके टू से डिवाइड कर देंगे तो आपको इसमें energy stored होने वाली मिल जाएगी। अब अगर इस चीज़ से देखा जाए तो हम कहेंगे कि अगर मैं कहूँ वोल्टेज डबल की है, वोल्टेज बच्चों कितने की है, डबल, तो इसका मतलब energy भी कितनी हो जाएगी, डबल हो जाएगी। लेकिन बच्चों यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं कि वोल्टेज डबल करने से energy को डबल कह देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। वोल्टेज डबल करने से energy चार गुना बढ़ती है। अब वो कैसे बढ़ती है वो मैं आपको प्रूफ करके देता हूँ। यहाँ तक आप लोगों को बच्चे देख लें, हमारे पास पहले कि वर्क डन जितना बैटरी से होगा वही energy stored आ जाएगी। Energy stored किसके बराबर आएगी, जितना बैटरी ने वर्क किया, बैटरी ने वर्क किया चार्ज इंटू वोल्टेज। तो हमने पहले एवरेज वोल्टेज निकाली है और वो सिर्फ इस इक्वेशन में पुट कर दिया, work is equal to charge into average voltage, average की वी बाई टू, तो charge Q V by two, तो क्यू वी बाई टू ये energy आ गई। अब थोड़ा सा इससे आगे चलते हैं, हमारे पास जो चार्ज होता है क्यू, क्यू किसके बराबर होता है बच्चों, Q is equal to C V के बराबर होता है हमारे पास। तो ये यहाँ से Q is equal to C V, यानी कि जितनी कैपेसिटेंस है जितनी वोल्टेज है दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो Q is equal to C V, ठीक है। तो energy is equal to charge voltage by two. अब गौर करें energy किसके बराबर आएगी, energy is equal to one over two charge voltage, voltage तो वी की वी है, लेकिन चार्ज कितना, Q is equal to C V, तो सी वी, ठीक है बच्चों। तो जो energy आएगी, energy is equal to one over two C V का स्क्वायर, ठीक है कि नहीं। गौर करें, एंड वोल्टेज डबल करेंगे, डबल का स्क्वायर क्या फोर, तो energy कितने गुना बढ़ जाएगी, फोर गुना। तो यहाँ से हमें ऐसा लग रहा था शायद डबल करने से डबल हो जाएगी, ऐसा नहीं है बच्चों। जब वोल्टेज डबल करेंगे, वोल्टेज के डबल करने से साथ ही चार्ज भी डबल हो जाएगा, तो ये भी डबल ये भी डबल, तो डबल डबल से मल्टीप्लाई तो फोर। तो energy जो है वोल्टेज के डबल करने से उसके स्क्वायर टाइम बढ़ती है। मसलन इसको डबल करें, डबल का स्क्वायर फोर, इसको थ्री टाइम बढ़ाएं, थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ये नाइन गुना बढ़ जाएगी। तो हमारे पास यहाँ से हम एक नोट लिख सकते हैं कि energy is equal to directly proportional to voltage का स्क्वायर, ये चीज़ है। अच्छा बच्चों, यहाँ पे हम एक और काम भी कर सकते हैं। ये इक्वेशन आपकी बुक में दी हुई है लेकिन दूसरी इक्वेशन नहीं दी हुई, वो मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए। अगर यहाँ से आप v की वैल्यू निकाल लें तो v आएगा q over C। आप यहाँ पे वैल्यू पुट करें v की, तो q v, v की वैल्यू क्या आ जाएगी, q over C। तो ये q q से मल्टीप्लाई होगा तो q square by v। तो हमारे पास एक और इक्वेशन भी आ सकती है, energy जो है वो आ सकती है, आपकी बुक पे नहीं है जो मैं बिल्कुल से लिख रहा हूँ, ये सिर्फ आपने पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यूज के लिए याद रखना है। One over two charge into voltage की जगह आप q over C put कर दें, तो energy is equal to क्यू क्यू से मल्टीप्लाई तो क्यू स्क्वायर बटा टू सी। ये भी इक्वेशन आपके पास energy stored in a capacitor है। तो गौर करें energy is equal to one over two Q V. तो हमारे पास बच्चों क्यू की वैल्यू सी वी, आप यहाँ पे वी की वैल्यू निकालें तो वी आएगा क्यू ओवर सी, तो क्यू क्यू से मल्टीप्लाई तो सी। तो गौर करें energy is directly proportional to Q का स्क्वायर। मसलन आप चार्ज को डबल करें, साथ वोल्टेज भी डबल, तो डबल डबल फोर टाइम, तो energy फिर भी फोर टाइम। चार्ज को बढ़ाने से भी फोर टाइम बढ़ती है, वोल्टेज को बढ़ाने से भी। तो ये अहम पॉइंट है, ये आप लोगों ने याद रखना। हमें इस क्वेश्चन से ऐसा लगता है कि वोल्टेज के डबल करने से energy डबल हो जाएगी, जो कि असल में गलत है। तो हम यहाँ से energy is equal to directly proportional to Q का स्क्वायर, तो ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है। असल में हम energy का रिलेशन डिराइव करने जा रहे थे, हमने कहा प्लेटों का एरिया ए है, डिस्टेंस प्लेटों के दरमियान में कितने का है, डी का। Energy की इक्वेशन आई है one over two C V का स्क्वायर। अब सी जो है ये कैपेसिटेंस ऑफ अ capacitor है कि कितनी वैल्यू होती है। हमारे पास इसका medium का रिलेशन भी है, हमारे पास इसका वैक्यूम का रिलेशन भी है, लेकिन बुक पे जो यूज़ किया उन्होंने medium वाला यूज़ किया, उसके हिसाब से मैं करवा देता हूँ। वैक्यूम वाले के आपको मैं फार्मूले बता दूंगा असल में होते गए, ठीक है। तो हमारे पास ये इक्वेशन नंबर फ़र्ज़ करें जी वन आ गई, वो वैसे वन तो वो बननी थी, टू ये बननी थी, खैर हम यहाँ से वन से स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास कुछ चीज़ें थी एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये आपने साथ में लिख लेनी है कि ये हमारे पास रिलेशन आएंगे, ठीक है बच्चों। अब इस इक्वेशन में आप सी की वैल्यू पुट करें, सी किसके बराबर होता है, A epsilon naught over D, ये लास्ट टाइम प्रूफ किया था इन द वैक्यूम। अगर medium आएगा A epsilon naught epsilon naught R over D, ये medium आएगा। अब जो वी है, वी किसके बराबर होता है, electric field आएगा पॉजिटिव से नेगेटिव, ठीक है बच्चों। तो ये electric field E आएगा। ई किसके बराबर होगा, ई जितनी वोल्टेज है डिवाइडेड बाय जितना डिस्टेंस है, तो वी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी ई डी, ठीक है। तो हमने यहाँ से वी की वैल्यू भी कैलकुलेट कर ली है, सी की भी कैलकुलेट कर ली है। सी की तो कैलकुलेट की है, सी किसके बराबर आता है, A epsilon naught over D, और वी आता है ई डी, ठीक है बच्चों। ये दो चीज़ें आ जाती हैं। असल में हमने energy का रिलेशन निकालना, तो energy किसके बराबर आ रही है, energy is equal to one over two C V का स्क्वायर हमारे पास आ रहा है। इस फार्मूले में सी की वैल्यू भी पुट कर दें, वी की भी पुट कर दें, तो हमारे पास क्या चीज़ बनेगी, energy is equal to one over two C. C की वैल्यू बच्चों कितने की आएगी, अच्छा energy is equal to, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, is equal to one over two C. C की वैल्यू है ए एप्सिलॉन not, मैं medium के लिए पुट करता हूँ कि बुक पे medium है, तो ये epsilon naught R over D, ये आपने यहाँ पे किसकी वैल्यू सिर्फ पुट की है, सी की। वन ओवर टू सी की वैल्यू क्या है, A epsilon naught epsilon naught R over D for a medium into V, V की वैल्यू क्या है, ई डी, और ये ई डी का क्या बन जाएगा, स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो जो energy है वो आ जाएगी one over two A epsilon naught epsilon R R over D into E का स्क्वायर इंटू डी का स्क्वायर। तो डिस्टेंस डिस्टेंस से कैंसिल, तो one over two A epsilon naught epsilon R R E square into D. तो ये हमारे पास total energy stored in a capacitor. हमें एरिया पता हो, डिस्टेंस पता हो, फील्ड की स्ट्रेंथ पता हो, दरमियान में रखा हो medium की रिलेटिविटी परमिटिविटी पता हो, रिलेटिव परमिटिविटी पता हो, आप ये वैल्यूज पुट करेंगे तो आपको energy capacitor में मिल जाएगी। तो ये हमारे पास रिलेशन आता है energy is equal to one over two, चलिए वन की जगह मैं कर लेता हूँ epsilon naught epsilon R R E square A D. ठीक है बच्चों, ए डी असल में क्या है, ए एरिया डी डिस्टेंस है। गौर करें, एरिया प्लेटों का ए है, डिस्टेंस डी है, तो ए को डी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको इसके दरमियान वाली जो जगह है उसका वॉल्यूम पता चल जाएगा। तो ए डी असल में अगर आपसे पूछा जाए ए डी कौन सी टर्म है, ये है वॉल्यूम, ये वॉल्यूम है आपके पास, एरिया इंटू डिस्टेंस। ये प्लेटों के दरमियान में जो हवा है या जितनी जगह पे आपने medium रखा होगा उतनी जगह का ये वॉल्यूम आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाती है energy. तो बच्चों आपने energy को ई नहीं लिखना, रीज़न ये है इधर भी एक ई है, ये electric field का ई है, ये energy का होगा, तो दोनों कैंसिल हो सकते हैं। शायद आप पेपर में बैठ के कंफ्यूज हो जाएंगे, शायद ई ई से कैंसिल हो जाएगा, आप गलत कर बैठे, तो ये चीज़ आपने नहीं करनी। अभी यहाँ तक हमने रिलेशन ड्राइव कर लिया, energy is equal to epsilon naught epsilon naught R E square A D. अब हम जो चीज़ कैलकुलेट करने जा रहे हैं energy density. ठीक है बच्चों, तो energy density असल में हमारे पास क्या चीज़ है उस चीज़ को हमने स्टडी करना है, उसे कहते हैं energy per unit volume. ये मैं आपको बताता हूँ, ये समझाता हूँ क्या चीज़ होती है असल में। चलें बच्चों, <clears throat> यहाँ तक हमारे पास आ जाएगी। ठीक है, तो ये वी वोल्ट यहाँ पे हम लिख देते हैं। असल में गौर करें, दोनों प्लेटों के दरमियान में स्पेस है, पूरी energy पता है, पूरा वॉल्यूम पता है, तो एक छोटे पर यूनिट वॉल्यूम में कितनी energy stored होगी इसे energy density कहते हैं। मसलन गौर करें, आप capacitor का डिस्टेंस बढ़ा दें, वॉल्यूम बढ़ जाएगा, या आप प्लेटों का साइज़ बड़ा कर दें, वॉल्यूम तब भी बड़ा हो जाएगा। प्लेटों के दरमियान में वॉल्यूम बढ़ा, जब आप एरिया बढ़ाएंगे तो साथ इसकी कैपेसिटेंस बढ़ जाएगी, जब बच्चों कैपेसिटेंस बढ़ेगी तो energy बढ़ जाएगी। इसका मतलब आप अगर एरिया बढ़ाएंगे energy भी बढ़ जाएगी, टोटल energy भी बढ़ जाएगी और टोटल वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा। और energy density क्या है, energy per unit volume. तो ये हमारे पास आ जाती है energy density.
Energy density होती है एनर्जी ओवर वॉल्यूम, यानी हमें ये पता हो कि दो प्लेटों के दरमियान में एनर्जी कितनी है। मसलन टोटल एनर्जी पता हो और टोटल वॉल्यूम पता हो, तो इसे हम कह देंगे एनर्जी ओवर वॉल्यूम, ठीक है कि नहीं। अब यहाँ तक हमारे पास चीज़ होगी क्लियर कि energy density हमारे पास क्या आ जाती है, एनर्जी ओवर वॉल्यूम। तो मैं इसको ई डी लिख देता हूँ, ई फॉर एनर्जी है, डी फॉर क्या है बच्चों, डेंसिटी है। एनर्जी टोटल, टोटल एनर्जी कितनी स्टोर हुई है, epsilon naught, epsilon naught R E का स्क्वायर ए डी, सॉरी ये हमारे पास ई का स्क्वायर, ठीक है, over two into volume, volume कितने का है, ए डी, ठीक है। तो ये पूरी टर्म इस पूरी टर्म से क्या हो जाएगी, कैंसिल, तो ये नीचे आके मल्टीप्लाई, तो हमारे पास बन जाएगा epsilon naught epsilon R E square over two, ठीक है बच्चों। अब गौर करने वाली चीज़ क्या है, एनर्जी जो है वो प्रोपोर्शनल है ई के स्क्वायर के, और गौर करें energy density भी किसके प्रोपोर्शनल है, ई के स्क्वायर के। तो हमारे पास ये थर्ड नोट बनेगा, energy density is proportional to E का स्क्वायर। मसलन मैं कह दूं मैंने electric field intensity double कर दी है प्लेटों के दरमियान, इसका मतलब अगर electric field intensity double हुई है तो energy density चार गुना बढ़ जाएगी। तो ये नोट हमारे पास आ गया पहला, ठीक है। सेकंड क्या चीज़ है, गौर करें, अगर मैं एरिया बढ़ाऊंगा तो टोटल एनर्जी भी बढ़ जाएगी। एरिया के बढ़ाने से टोटल एनर्जी भी बढ़ गई और साथ ही वॉल्यूम भी बढ़ गया, लेकिन दोनों की रेशियो क्या रहेगी, कांस्टेंट। और वैसे भी गौर करें energy density में ना तो प्लेटों का डिस्टेंस आ रहा है ना प्लेटों का एरिया आ रहा है, तो एनर्जी जो डेंसिटी है वो does not depend upon the volume. अगर वॉल्यूम बढ़ेगा एनर्जी भी बढ़ जाएगी। तो जो energy density है वो इंडिपेंडेंट है, energy density is independent, independent from the area of the plates and distance between the plates, and distance between the, कि अगर आपको कहा जाए कि मैं जी डिस्टेंस प्लेटों का डबल कर देता हूँ तो आपने कहना उसी वक्त भाई एनर्जी भी डबल हो जाएगी। लेकिन अगर आप एम सी क्यू जाए एरिया प्लेट्स का डबल कर दिया गया, बताएं इसकी energy density कितनी हुई, तो आपने कहना है पहले तो हमें फार्मूले में चीज़ नज़र नहीं आ रही, ठीक है। दूसरी ये है अगर मैं डिस्टेंस या फ़र्ज़ करें एरिया दोनों में से ये या ये दोनों में से एक चीज़ डबल कर दूँ, फ़र्ज़ करें एनर्जी क्या हो जाएगी डबल, उसी के साथ वॉल्यूम भी क्या हो जाएगा डबल, लेकिन दोनों की रेशियो क्या रहेगी कांस्टेंट, ठीक है कि नहीं बच्चों। तो ये चीज़ आपने याद। और इसका जो यूनिट आता है वो यूनिट बुक पे नहीं लिखा, जॉल एनर्जी का, मीटर क्यूब किसका आएगा इसका, तो इसका जो यूनिट बनेगा जॉल पर मीटर क्यूब।
अच्छा बच्चों, ये हमारे पास चीज़ें आ गई थी, हमने पहले energy का रिलेशन पढ़ा, ये medium है। अगर आपको वैक्यूम का पूछा जाएगा तो आपको जो जो टर्म मैं यहाँ पे सर्कल कर रहा हूँ आपने वो ख़त्म कर देनी, ये नहीं लिखनी। अगर वैक्यूम की बात होगी तो आपने ये चीज़ नहीं लिखनी, ठीक है कि नहीं। अगर energy density in a vacuum पूछेगा तो आप कहेंगे epsilon naught E square over two, और अगर medium पूछेगा तो एप्सिलॉन नॉट आर मल्टीप्लाई कर देना, क्योंकि आपके पास एप्सिलॉन नॉट आर की वैल्यू जो होती है medium के लिए वो गिवन होती है, वैक्यूम के लिए इसकी वन आ जाती है। इसी तरह यहाँ पे भी energy density is equal to epsilon naught E square A D over two, तो ये हमारे पास चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है बच्चों। अच्छा, अब लास्ट वाला पॉइंट ये है कि हमारे पास capacitor असल में काम क्या करता है, ये चार्ज को स्टोर करता है, और चार्जेस के पास कौन सी energy आती है, electric potential energy, जो बैटरी उन पर वर्क करती है। बैटरी का किया गया वर्क उनके ऊपर electric potential energy के फॉर्म में स्टोर हो जाता है, ठीक है। अब गौर करें, जितना चार्ज बढ़ता जाएगा electric potential energy ज़्यादा, उतनी ही capacitor के पास energy प्लेटों में ज़्यादा होती जाएगी। तो ये जो energy stored करता है किस फील्ड के थ्रू स्टोर करता है, electric field. तो ये एमसीक्यूज है कि आपके पास energy stored in a capacitor in electric field, magnetic field या what ever, तो आपने बच्चों कौन सा लगाना है, electric field का लगा दें। तो capacitor की प्लेटों के दरमियान में जो energy stored होती है वो किस फील्ड में होती है, electric field में। एक प्लेट हमारे पास बच्चों पॉजिटिव होती है, दूसरी हमारे पास क्या होती है, नेगेटिव होती है। चार्जेस के दरमियान में क्या होगी, अट्रैक्शन। फिर हमने यहाँ से एक इक्वेशन की, जितना बैटरी को काम करना पड़ेगा उतना प्लेटों पे चार्ज ज़्यादा और वहाँ पे रिपल्शन ज़्यादा होगी, तो वहाँ पे electric potential energy क्या होती जाएगी, स्टोर ज़्यादा। उसके बाद हमने W is equal to Q into V average की चीज़ निकाली, V average हमने यहाँ पे पुट कर दी है, फिर उसको सॉल्व करिए और हमारे पास ये वाले रिलेशन डिराइव हो गए। बच्चों यहाँ तक अगर कोई भी पॉइंट आपको क्लियर नहीं है या कोई चीज़ समझ नहीं लगी या जिस चीज़ में आप समझते हैं कि आपको ये चीज़ क्लियर नहीं हो रही, डाउटफुल है, तो आप बच्चों कमेंट कर सकते हैं या पर्सनली मेरे दिए गए नंबर के ऊपर आप राब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपको इसका प्रॉपर आंसर प्रोवाइड किया जाएगा। तब तक के लिए बच्चों अल्लाह हाफिज़।